देश के अलग-अलग राज्यों से कई ऐसी खबर सामने आती है जो हैरान कर देने वाली होती है, या यूं कहे कि उस पर यकीन कर पाना मुश्किल हो जाता है। कुछ खबरों पर लोगों का विश्वास करना इसलिए मुश्किल हो जाता है क्योंकि वो उनके पसंदीदा लोगों से जुड़ी होती है, जिनकी छवि वो एक अच्छे इंसान के रूप में देखते हैं, जिनको अपना फेवरेट मान चुके होते हैं। लेकिन जब आगे उनके कुकर्मों का खुलासा होता है, उनकी सच्चाई सामने आती है, तो उस पर लोग यकीन नहीं कर पाते। कुछ ऐसा ही हुआ है Bigg Boss OTT 2 के विनर Elvish Yadav के फैंस के साथ, क्योंकि अब Elvish से जुड़ी जो खबर सामने आई है उसने सबको चौंका कर रख दिया है। अगर आप भी Elvish के फैंस हैं तो आपके भी पैरों तले जमीन खिसकने वाली है, क्योंकि Elvish से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ गई है, जिसको जानने के बाद शायद आप भी कुछ बोलने पर मजबूर हो जाए। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। इस खास प्रोग्राम पर्दाफाश में आपका स्वागत है। पर्दाफाश में आज पर्दा उठाएंगे Elvish के घिनौने करतूतों से, बताएंगे कि क्यों तीन राज्यों की पुलिस एक साथ Elvish की तलाश में जुट गई है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Bigg Boss winner Elvish पर बड़ा आरोप, सांपों की तस्करी मामले में एफआईआर दर्ज, तीन राज्यों में पुलिस कर रही तलाश। Elvish ने आरोप को बताया बेबुनियाद। दरअसल Bigg Boss विजेता बनकर सुर्खियों में आए Youtuber Elvish Yadav मुश्किलों में घिर गए हैं। Noida Police ने उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। मामला वन्य जीव संरक्षण से जुड़ा हुआ है। जानकारी के मुताबिक Elvish पर तस्करी से लेकर गैर कानूनी तरीके से rave party आयोजित कराने का आरोप लगा है। इसके साथ ही वह तस्करी करने वाले लोगों से भी जुड़े थे। एक एनजीओ ने स्टिंग ऑपरेशन कर Noida Police में इसकी शिकायत दी थी, जिसके आधार पर Noida Police ने मामले में कार्रवाई की है। जानकारी के मुताबिक Noida Police ने सेक्टर 49 में रेड डालकर 5 लोगों को गिरफ्तार किया। पुलिस को यहां से 5 कोबरा बरामद हुए, साथ ही सांप का जहर भी मिला है। जब पुलिस ने गिरफ्तार लोगों से पूछताछ की तो इसमें Bigg Boss विजेता Elvish Yadav का नाम भी सामने आ गया, जिसके बाद पुलिस ने Elvish के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली। वहीं एफआईआर सामने आई कॉपी के अनुसार Elvish Yadav का नाम भी आरोपियों में दर्ज है। ये एफआईआर पीपल फॉर एनिमल में एनिमल वेलफेयर ऑफिसर के पद पर कार्यरत गौरव गुप्ता में दर्ज कराई है। इसकी पूरी कहानी एक शिकायत से शुरू होती है। बता दें कि गौरव गुप्ता को Noida में इस तरह की गतिविधियों की सूचना मिल रही थी। यह भी पता चला था कि Youtuber Elvish Yadav Noida NCR के फार्म हाउसों में कुछ लोगों के साथ मिलकर स्नेक वेनम और जिंदा सांपों के साथ वीडियो शूट कराते हैं। इसके साथ ही गैर कानूनी रूप से रेव पार्टियों को आयोजित कराने की भी जानकारी मिली थी। इन्हीं सूचना के आधार पर एक मुखबिर ने Elvish Yadav से संपर्क किया। इस तरह बात करने पर Elvish ने राहुल नाम के एक एजेंट का नंबर दिया और कहा कि उनका नाम लेकर बात कर ले तो काम हो जाएगा। इसके बाद मुखबिर ने राहुल से संपर्क करके पार्टी आयोजित करने के लिए बुलाया। शिकायतकर्ता ने इसकी सूचना वन विभाग के अधिकारियों और पुलिस को दी। 2 नवंबर को आरोपी सेवरोन बैंक्वेट हॉल में सांप लेकर पहुंच गए। उसी दौरान वन विभाग की टीम ने पुलिस की मदद से आरोपितों को पकड़ लिया। पुलिस ने 5 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है, जिनकी पहचान दिल्ली के राहुल, टीटूनाथ, जयकरण, नारायण और रवीनाथ के रूप में की गई है। वहीं पुलिस की छापेमारी में स्नैक वेनम, 5 कोबरा, एक अजगर, 2 दोमुहा सांप, एक घोड़ा पछाड़ सांप बरामद हुआ है। पुलिस ने बताया कि पांचों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। Elvish Yadav समेत 6 नामजद और कुछ अज्ञात के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है और Elvish Yadav की गिरोह से संलिप्तता की भी जांच लगातार की जा रही है। बता दें कि Youtuber Elvish Yadav विवादों में फंस गए हैं, क्योंकि Noida में होने वाली rave party में सांप का जहर सप्लाई करने में Elvish का नाम लिया जा रहा है। पुलिस सूत्रों के अनुसार Noida में होने वाली rave party में जहरीले सांपों की सप्लाई की जाती थी। इसकी जानकारी होने पर पुलिस टीम ने छापा मारा तो 5 आरोपियों को मौके से पकड़ लिया। शिकायत के आधार पर ड्रग्स डिपार्टमेंट के अलावा वन विभाग और Noida Police की टीम ने ये छापेमारी की थी। वहीं दर्ज FIR के मुताबिक rave party में न सिर्फ सांपों के जहर का इस्तेमाल होता था, बल्कि विदेशी लड़कियां भी बुलाई जाती थी। बता दें कि पुलिस ने 5 आरोपियों के पास से जो सांप बरामद किए हैं उनकी खरीद फरोख्त प्रतिबंधित है। ऐसे में Elvish पर जो धाराएं लगाई गई हैं वो गैर जमानती है। गिरफ्तार आरोपियों ने जो कुछ भी बताया, अगर वो सही साबित हुआ तो Elvish की गिरफ्तारी तय है। वहीं डीसीपी विशाल पांडे ने बताया है कि शिकायत के मुताबिक Elvish Yadav ने मुखबिर को राहुल का नंबर दिया था। राहुल एक सपेरा है। पुलिस को मौके से 20 एमएल जहर भी मिला है। कुल 5 लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। पुलिस Elvish से संपर्क नहीं कर पा रही है। Noida Police Elvish की तलाश में जुटी है। 3 राज्यों में पुलिस टीम को लगाया गया है। जो जहर बरामद हुआ है उसे जांच के लिए एफएसएल लैब भी भेजा जाएगा। बता दें कि इस पूरे मामले का खुलासा भाजपा सांसद मेनका गांधी के एनजीओ पीपल फॉर एनिमल से जुड़े लोगों ने स्ट्रिंग ऑपरेशन के जरिए किया है। इस बीच मेनका गांधी का बयान भी सामने आया है। मेनका गांधी ने कहा कि हमें पता चला था कि प्रभावशाली व्यक्ति Elvish Yadav इस तरह के कामों को बढ़ावा दे रहे हैं। ऐसा करने वालों को तुरंत गिरफ्तार करने की जरूरत है। वह सरगना है। सांपों को जंगलों से पकड़कर मार दिया जाता है। सांप लुप्त प्राय प्रजातियों की सूची में है। इस तरह का अपराध करने वालों के खिलाफ कानून 7 साल की जेल है, जो उन सभी को मिलनी चाहिए। बता दें कि Maneka Gandhi people for animals की प्रमुख है। वहीं इस मामले को लेकर दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने भी एक्स पर लिखा कि Youtuber Elvish Yadav पर एफआईआर दर्ज हुई है। आरोप है कि Elvish Yadav rave party करवाता है, जिसमें नशे के लिए सांप का जहर इस्तेमाल होता है। इस आदमी को हरियाणा के सीएम मंच से प्रमोट करते हैं। एक तरफ साक्षी मलिक और बजरंग पुनिया जैसे टैलेंट सड़कों पर डंडे खाते हैं और हरियाणा सरकार ऐसे लोगों को प्रमोट करती है। इसके वीडियो में आपको लड़कियों पर अश्लील टिप्पणियां मिलेगी, गाली गलौज दिखेगी। वोट के लिए नेता कुछ भी कर सकते हैं। वह इन सब के बीच Elvish Yadav ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर इस मामले को लेकर एक पोस्ट शेयर किया है। इसमें लिखा है कि जितने भी आरोप हैं बेबुनियाद हैं, सारे आरोप फेक हैं, एक प्रतिशत भी सच्चाई नहीं है। आरोप में मेरा नाम खराब ना करें, यूपी पुलिस के साथ सहयोग करने को तैयार हूं। अगर मेरे खिलाफ एक परसेंट भी आरोप साबित हुए तो मैं जिम्मेदारी लूंगा।
हाँ जी गाइस, मैं हूं आपका अपना Elvish Yadav और मैं सुबह उठा, मैंने देखा कि कैसे कैसे न्यूज़ फैल रही है मेरे खिलाफ। ऑल ओवर मीडिया में ये चीज़ हो रखी है, Elvish Yadav अरेस्ट हो गए, Elvish Yadav नशीले पदार्थ के साथ साथ ऐसे ऐसे पकड़े गए। ये सारी चीज़ें जो मेरे खिलाफ फैल रही हैं, जितने भी आरोप मेरे ऊपर लगे हैं भाई, सारे बेबुनियाद हैं, सारे फेक हैं, एक परसेंट भी इनमें सच्चाई नहीं है। मैं पूरा सहयोग करने के लिए तैयार हूँ यूपी पुलिस के साथ और मैं रिक्वेस्ट करूंगा यूपी पुलिस को, पूरे प्रशासन को, माननीय मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी को कि मेरी एक परसेंट भी, जीरो पॉइंट वन परसेंट भी अगर इस चीज में इन्वॉल्वमेंट मिल जाती है, मैं सारी जिम्मेदारी लेने को तैयार हूं। और मीडिया से रिक्वेस्ट है, कृपा करके जब तक आपके पास ठोस सबूत ना हो जाए Elvish Yadav arrested, जो सारी चीजें आप लिख रहे हो, प्लीज मेरा नाम खराब ना करें। और ये जितने भी इल्जाम लगे इनसे मेरा कोई लेना देना नहीं है, दूर दूर तक, सौ मील तक मेरा कोई लेना देना नहीं। अगर ये प्रूव होते हैं तो मैं उसकी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूं।
हालांकि दावा किया जा रहा है कि ये पोस्ट शेयर करने के बाद Elvish ने अपना नंबर अब बंद कर दिया है। इस पूरे मामले को जानने के बाद ये जानना बेहद जरूरी है कि ये किस तरह का मामला है और इस तरह के मामले में किस तरह की कार्रवाई हो सकती है। बता दें कि यूट्यूबर और Bigg Boss OTT winner Elvish Yadav के खिलाफ वन्य जीव अधिनियम की धाराओं के तहत सांप के जहर का कारोबार करने के आरोप में यह केस दर्ज किया गया है। दरअसल देश में सांपों को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के प्रावधानों के तहत संरक्षित किया गया है। सांपों को क्षेत्र की परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए और अवैध वन्यजीव व्यापार से बचाने के लिए सुरक्षा दी जाती है। जीवित सांप, सांप का जहर, अपराधियों की ओर से सांप की खाल के व्यापार जैसे मामलों को लेकर अधिनियम के तहत कार्रवाई का प्रावधान किया गया है। कानून का उल्लंघन करने के मामले में आरोपी को जेल जाना पड़ सकता है। इस प्रकार का आरोप लगने के बाद आरोपी को खुद को मामले में फंसा न होने का प्रमाण भी देना होता है। ऐसे में Youtuber Elvish Yadav गहरी मुसीबत में घिरते नजर आ रहे हैं। अगर उन पर कानूनी कार्रवाई शुरू हुई तो उन्हें जेल भी जाना पड़ेगा।
क्योंकि हाईकोर्ट के वकील प्रत्यूष कुमार कहते हैं कि देश में बेजुबान जानवरों पर किसी भी प्रकार के अत्याचार को रोकने के लिए भारत सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित किया। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की धारा सोलह सी के तहत सांपों को नुकसान पहुंचाने के मामले में Elvish Yadav और अन्य आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। इसके तहत तीन साल की जेल और पच्चीस हजार रुपए जुर्माने का प्रावधान भी है। आरोपी को अपनी बेगुनाही खुद साबित करनी होगी। ऐसे में जांच अधिकारी के सामने उन्हें पर्याप्त सबूत पेश करने होंगे, तभी वे कानूनी एक्शन से बच पाएंगे। तो इस तरह से अब Elvish Yadav की मुश्किलें लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। फिलहाल पर्दाफाश में इतना ही। आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।